क्या आपको पता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता किस साल हुआ था? भारत का राजधानी दिल्ली से पहले कौन सा शहर था? अगर आप लोगों को ये दोनों उत्तर पता नहीं है तो ये वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए। इन दो प्रश्न के साथ आप Gk के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर के बारे में जानेंगे, जो आपके आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव परीक्षा में पूछा जा सकता है। और आप लोग कोशिश करिए कि 20 सवाल में से 18 का सही जवाब बताने के लिए, और अगर नहीं बता पाते हैं तो दुख करने की कोई बात नहीं, ये धीरे धीरे आपका सभी सही हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ऐसे ही हम आज इस वीडियो के माध्यम से Gk के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर के बारे में जानेंगे। ये रहा पहला सवाल, भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी किस साल चला था? इसका उत्तर है अठारह सौ तिरपन। तो भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी साल अठारह सौ तिरपन में चला था। अगला सवाल, चांद तक यात्रा करने वाला पहला अंतरिक्ष यान किस देश से था? इसका उत्तर है अमेरिका। तो चांद तक यात्रा करने वाला पहला अंतरिक्ष यान अमेरिका देश से था और चांद पर पैर रखने वाले पहले आदमी का नाम था नील आर्मस्ट्रांग और दूसरे व्यक्ति जो चांद पर पैर रखे थे उनका नाम था बॉच एल्ड्रिन। अगला सवाल, भारत में चंपारण जिला किस राज्य में है? इसका उत्तर है बिहार। और बिहार राज्य से जुड़ी कुछ बातें कि बिहार राज्य का राजधानी यानी कैपिटल का नाम है पटना और बिहार राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री का नाम है नीतीश कुमार। तो ये बात याद रख लो कि भारत में चंपारण जिला बिहार राज्य में है। चौथा सवाल, पाकिस्तान देश के साथ सबसे लंबा सीमा स्पर्श करने वाला भारत के राज्य का नाम क्या है? इसका उत्तर है राजस्थान। तो पाकिस्तान देश के साथ सबसे लंबा सीमा स्पर्श करने वाला भारत का राज्य का नाम है राजस्थान। अगला सवाल, भारत का प्रसिद्ध चिलिका झील किस राज्य में है? इसका उत्तर है ओडिशा राज्य। और ओडिशा राज्य से जुड़ी कुछ बातें जो आपकी परीक्षा में महत्वपूर्ण है कि ओडिशा राज्य का राजधानी यानी कैपिटल का नाम है भुवनेश्वर और वो ओडिशा राज्य का सबसे बड़ा शहर का नाम है। और ओडिशा राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री का नाम है श्रीयुक्त नवीन पटनायक, जो कि बीजेडी दल से हैं। और ओडिशा राज्य के वर्तमान गवर्नर यानी वर्तमान राज्यपाल का नाम है प्रोफेसर गणेशी लाल। तो ये बात याद रख लो कि भारत का प्रसिद्ध चिलिका झील ओडिशा राज्य में है। अगला सवाल, हॉकी के जादूगर भारत के किस प्रसिद्ध खिलाड़ी को कहा जाता है? इसका उत्तर है मेजर ध्यानचंद। तो मेजर ध्यानचंद जी को भारत में हॉकी का जादूगर के नाम से जाना जाता है और उनके जन्मदिन यानी 29 अगस्त को भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये बात याद रख लो कि हॉकी के जादूगर भारत के प्रसिद्ध खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद जी को कहा जाता है। अगला सवाल, किस व्यक्ति के समाधि स्थल का नाम अभय घाट है? इसका उत्तर है मोरारजी देसाई। तो मोरारजी देसाई जो कि भारत के प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, उनका समाधि स्थल का नाम है अभय घाट। अगला सवाल, हरगोविंद खुराना जी को किस साल चिकित्सा क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था?
इसका उत्तर है उन्नीस सौ अड़सठ। तो हरगोविंद खुराना जी को साल उन्नीस सौ अड़सठ में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। अगला सवाल, नाथुला दर्रा यानी नाथुला पास भारत के किस राज्य में है? इसका उत्तर है सिक्किम, जो कि भारत के उत्तर पूर्व दिशा में है और सिक्किम राज्य का राजधानी यानी कैपिटल का नाम है गैंगटॉक। तो ये बात याद रख लो कि नाथुला दर्रा यानी नाथुला पास भारत के सिक्किम राज्य में है। अगला सवाल, भारत में केसर का उत्पादन कहां पर होता है? इसका उत्तर है जम्मू कश्मीर, जो कि हाल ही में भारत के राज्य से बदलकर एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है। तो भारत में केसर का उत्पादन केवल जम्मू कश्मीर में होता है। अगला सवाल, मोहिनी अट्टम नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? इसका उत्तर है केरल, जो कि भारत के दक्षिणी दिशा में है और केरल राज्य का राजधानी यानी कैपिटल का नाम है तिरुअनंतपुरम। तो मोहिनी अट्टम नृत्य केरल राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। अगला सवाल, भारत में राज्यसभा सदस्यों के कार्यकाल कितना वर्ष होता है? इसका उत्तर है छह वर्ष। तो भारत में राज्यसभा सदस्यों के कार्यकाल छह वर्ष होता है। अगला सवाल, नरेंद्र नाथ दत्त किस प्रसिद्ध व्यक्ति के बचपन का नाम था? इसका उत्तर है स्वामी विवेकानंद, जिनके जन्मदिन को भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो नरेंद्र नाथ दत्त प्रसिद्ध व्यक्ति स्वामी विवेकानंद जी का बचपन का नाम था। अगला सवाल, दक्षिण भारत के गंगा नदी किस नदी को कहा जाता है? इसका उत्तर है गोदावरी नदी। तो दक्षिण भारत के गंगा नदी गोदावरी नदी को कहा जाता है। अगला सवाल जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षा के लिए कि भारत में स्थित लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष का नाम क्या है? इसका उत्तर है मीरा कुमार। तो भारत में स्थित लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष का नाम है मीरा कुमार। अगला सवाल, भारत और पाकिस्तान देश के बीच शिमला समझौता किस साल हुआ था? इसका उत्तर है उन्नीस सौ बहत्तर। तो भारत और भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान देश के बीच शिमला समझौता साल उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। अगला सवाल, डिस्कवरी ऑफ इंडिया यानी भारत की खोज किस प्रधानमंत्री के द्वारा लिखा गया था? इसका उत्तर है जवाहरलाल नेहरू, जो कि स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया यानी भारत की खोज प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लिखा गया था। अगला सवाल, भारत में मसालों का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? उत्तर है केरल। तो भारत में मसालों का बगीचा केरल राज्य को कहा जाता है। अगला सवाल, भारत के राजधानी दिल्ली से पहले कौन सा शहर था? इसका उत्तर है कोलकाता, जो कि हाल ही में पश्चिम बंगाल का राजधानी यानी कैपिटल का नाम है। तो भारत के राजधानी दिल्ली से पहले कोलकाता शहर में था और 1911 में कोलकाता शहर से परिवर्तन करके भारत का राजधानी नई दिल्ली रखा गया था।
अगला सवाल और आखिरी सवाल इस वीडियो का, विश्व जल दिवस यानी वर्ल्ड वाटर डे किस दिन मनाया जाता है? इसका उत्तर है 22 मार्च। तो विश्व जल दिवस हर साल 22 मार्च को मनाया जाता है। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और आप ये 20 सवाल में से कितने का सही जवाब दिए हो, हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।